नमस्कार दोस्तों, हमारी किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ धनिया और पुदीना की चटनी बनाने की रेसिपी। चलिए ये रेसिपी बनाना अब हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर धनिया और साथ में हमने लिया है एक लहसुन और ये हमने लिया है पुदीना। पुदीना हमें धनिया से कम ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और दो हरी मिर्ची लिए मैंने साथ में। अब इन्हें हम एक जार में डाल देंगे धनिया, पुदीना, हरी मिर्ची और लहसुन को। अब मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच दही। दही हमें ज़्यादा नहीं डालना है, वरना चटनी हमारी पतली हो जाएगी। अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच जीरा। मैं यहाँ पर पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, बस मैं इस मिक्सर को ऐसे ही ब्लेंड कर रही हूँ। इसे अच्छे से ब्लेंड करके इसका एक फाइन सा पेस्ट बना लें और इसे एक कंटेनर में डाल लें। आप देख सकते हैं चटनी हमारी कितनी थिक है। अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए चटनी हमारी बन करके तैयार है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।